आप सभी लोगों ने advocate, lawyer and barrister जैसे नाम जरूर सुने होंगे। कई कई बार माइंड में आता भी होगा कि ये सब एक ही होते हैं क्या, काले कोट पहन के। खैर, आज मैं आपकी परेशानी को दूर कर देता हूं। सबसे पहले बात करते हैं Lawyer की। Lawyer का मतलब किसी भी स्टूडेंट ने जिसने एलएलबी की डिग्री ले ली हो वो होता है Lawyer. वो अभी प्रैक्टिस कर रहा है, लेकिन वो किसी का केस नहीं लड़ सकता। वो कानूनी सलाह दे सकता है, लेकिन वो किसी का केस रिप्रेजेंट नहीं कर सकता कोर्ट में। तो सर barrister क्या होता है, क्या ये केस लड़ सकता है? Barrister वो होते हैं जो लॉ की डिग्री इंग्लैंड से लेते हैं। अगर कोई भी पर्सन इंग्लैंड से लॉ की डिग्री लेके आता है तो उसे barrister कहा जाता है और वो India की किसी भी कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकता है। जैसे अठारह सौ इक्यानवे में गांधी जी और प्रेजेंट टाइम में मोहम्मद असदुद्दीन ओवैसी जो हैदराबाद से सांसद हैं, वो भी barrister की डिग्री लंदन से ले चुके हैं। लास्ट में आते हैं Advocate. Advocate जिसे आप अधिवक्ता कहते हैं, ये वो पर्सन होता है जो आपका केस कोर्ट में रिप्रेजेंट कर सकता है, आपके लिए दलीलें दे सकता है। इसमें भी होते हैं नॉमिनेटेड Advocate, सीनियर Advocate और नॉर्मल Advocate. जैसे बात करते हैं नॉर्मल Advocate, किसी भी कोर्ट में आपका केस लड़ने के लिए Advocate का होना जरूरी है। वहीं जब आप बात करते हैं नॉमिनेटेड Advocate, तो याद रखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट में अगर आपको कोई केस लड़ना है तो जो रजिस्टर्ड होते हैं Advocate वही केवल आपका केस लड़ सकते हैं। मतलब उनके नाम पे केस रजिस्टर्ड होगा, एक पैरामीटर बना दिया गया, बाकी उसको रिप्रेजेंट करने के लिए उनके जूनियर या कोई भी जाके जिरह कर सकता है। एक Lawyer ही कुछ एक्सपीरियंस के बाद मिनिमम चार साल प्रैक्टिस करते हैं के बाद और उसके बाद एक बार काउंसिल ऑफ India का एग्जाम देके Advocate बनता है। और Advocate से सीनियर Advocate बनने के लिए आपको बहुत ज्यादा एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, बल्कि आपको करना क्या होता है, आपको आपका एक्सपीरियंस 45 साल की एज हो, 10 से 20 साल आपने कहीं प्रैक्टिस की हो, प्लस आपने जितने केसेस लड़े हैं उसमें से कितने केसेस आपके पक्ष में आए हैं, इन सारी चीजों को देखते ही आप एक सीनियर Advocate बनते हैं। और सीनियर Advocate बनने के बाद आपके कपड़े और रैप वो सारे बदल जाएंगे, साथ साथ आपकी फीस भी बढ़ जाएगी। जैसे आपने राम जेठमलानी का नाम सुना होगा जो अब इस दुनिया में ना रहे, कपिल सिब्बल कांग्रेस नेता, ये सभी के सभी देश में सीनियर Advocate और काफी फेमस Advocate के नाम पे जाने जाते हैं। वहीं रजिस्टर्ड Advocate बनने के लिए आपको सुप्रीम कोर्ट का एक एग्जाम देना पड़ता है एओआर का, तो आप उसमें बन जाते हैं रजिस्टर्ड Advocate के लिए, आप सुप्रीम कोर्ट में केसेस लड़ सकते हैं। तो ये था Lawyer, Barrister और Advocate के बीच का डिफरेंस। इसी में आपने कभी कोई सुना होगा कि सॉलिसिटर जनरल ऑफ India, जिसे महान्यायवादी कहा जाता है, ठीक है, और इसके अलावा राज्यों के लिए भी होते हैं। तो कई बार राज्य सरकारें भी अपने लिए Advocate हायर करती है उनका केस लड़ने के लिए, और सेंट्रल गवर्नमेंट अपने लिए हायर करती है। तो अटॉर्नी जनरल ऑफ India वहां पे हो जाता है, solicitor general of India central के लेवल पे काम आते हैं। ये सभी के सभी अपने एरिया में सीनियर Advocate होते हैं और वेल एक्सपीरियंस होते हैं। तो आई होप आपके बाद आपको इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा। That's all for today. For such information you can subscribe Tpoint Academy.